बढ़ती गर्मी के साथ राजस्थान में लोग सब चुनाप को लेकर सियासी पारा बढ़ने लगा है। इसने पहले कई तरह के ब्रहामक पिरचार को लेकर राजनेता अपनी वजहात देते नजर आ रहा है। बीजेपी के उमीद्वार केला जी चोधरी को बोड़ देंगी। और उसमें हरीज जी और मेरी सहमती की बात भी उसमें कहीं गई है। और इस प्रकार की जाड समाज की न तो कोई बैठ कोई और न मेरा और हरीज जी का इस प्रकार का उनके प्रक्स में कहना का कोई प्रशन ही नहीं उठता। हम लोग कॉंग्रेस के उमीद्वार उमेद रामजी बेनेवाल के लिए पूरे जी जान से लगए हैं और जाड समाज भी उमेद रामजी के साथ मजबूती से कड़ा है। यह जो सामने उमीद्वार है दोनों उमीद्वार बीज़ेपी को दिर्दी यह स्तरे की अफवाएं फैला करके और वोटों को लोगों में दिमाग में लोग वोटर के दिमाग में इस परहिं की ब्रंप भार्वार को दुसित करके जीतना चाहते हैं जो कि पत्त ही उनके मनस किसी भी प्रकार की कोई ऐसी बैठक जीवन के अंदर ही नहीं हुई इस चुनाव को छोड़ो कभी भी राजनितिक तौर के अंदर इस प्रकार की बैठक समाज की कभी भी नहीं हुई है इस चुनाव के अंदर भी इस प्रकार की कोई बैठक नहीं हुई है जो जन्द समर्थन 36 कौम का उमेदाराम बैनिवाल को मिलवाए वो चुनाव चीत रहे हैं यह दोनों की दोनों प्रत्यासी जो एक जिगा से ही प्रेनिंग नहीं है बानिते जन्दापार्टी से इस तरह की अर्शत्या प्रचार करकर भ्रांती फैलाने का प्रियास कर रहे हैं आप सब लोगों से यह निवेदन हैं जिस प्रकार से आप उमेदाराम जी की मदद कर जो आप मजबूती से यह तो शुरुवात हुई है इस तरह की प्रचार की प्रकार की प्रचार से आप लोग साउधात हो और मजबूती से उमेदाराम जी की आप बदत कर रहे हो 26 तक बदत रखो वोट डालकार और इन ताक्तों का मूत और जवाब जो मित्या असरत्य बाते आप लोगों को बीच में करवा कर और वोट लेना चाहते हैं उनका करारा जवाब आप लोग को इस वोट से दो धन्यवाद जैन द्राव